So guys, ransomware attack एक काफ़ी पॉपुलर attack है और इस पर्टिकुलर attack से बचने के लिए क्या क्या स्टेप्स हमें फॉलो करने चाहिए आपके कंपनी के लिए, आपके बिजनेस के लिए या एक इंडिविजुअल यूज़र हैं तो उन सभी चीज़ों के लिए ये जो attack है काफ़ी ज़्यादा मतलब हार्मफुल होता है हमारे पीसीस के लिए। तो कैसे आप अपने कंप्यूटर सिस्टम को प्रोटेक्ट कर सकते हो, कैसे आप इनसे बच सकते हो, पूरी Details इस वीडियो में आप लोगों को मिलने वाला है। Ransomware पर काफ़ी ज़्यादा मैंने भी केसेस देखा है और उसका कोई सोल्यूशन नहीं मिलने वाला है। और अगर इंटरनेट पर ransomware से रिलेटेड आप सोल्यूशन ढूंढेंगे कि आप पे attack हो गया आपके सिस्टम पर तो कैसे उससे बचे, बहुत सारे तरीके के आर्टिकल्स मिलेंगे, बट कोई भी आर्टिकल्स काम नहीं करने वाला। एक बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही नुकसानदायक attack आपके कंप्यूटर सिस्टम के डेटा के लिए हो सकता है। हाल ही में मैंने एक पूरी सीरीज़ आप लोगों को बनाकर दिया था एथिकल हैकिंग पर, काफ़ी ज़्यादा आप लोगों ने उसको सपोर्ट दिया और ये सारी चीज़ें। I think अगर पूरी वीडियोस कोई भी टॉपिक जो होता है ना, पूरा वीडियो देखेंगे तो हम उसमें अच्छे तरीके से आपको वो पर्टिकुलर टॉपिक एक्सप्लेन कर पाएंगे और बता पाएंगे कि कैसे आप किसी भी पर्टिकुलर virus attack से बच सकते हैं। इवन then ransomware से ही नहीं बल्कि आप किसी भी तरीके के virus attack से आप अपने मोबाइल फ़ोन, अपने टैबलेट, अपने कंप्यूटर सिस्टम, अपने सर्वर, इन सब चीज़ों को बचाना चाहते हैं तो कुछ स्टेप्स आपको फॉलो करने पड़ेंगे। सबसे पहली बात, हैकर अटैकर किसको शिकार करता है? जब आपको उतनी नॉलेज नहीं होती है या जब आपको पता ही है कि इस तरीके से करने पर हमारा ये नुकसान हो सकता है, तो डेफिनेटली उस कंडीशन में हैकर अटैकर आपके सिस्टम पर नहीं आ सकता। तो कहीं ना कहीं आप गलतियां करते हैं या आपके नॉलेज के अंदर वो कमी है, तभी आप इस तरीके के attack के शिकार हो जाते हैं और कहीं ना कहीं आपका बहुत बड़ा लॉस हो जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे आइए उन सभी पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं जो भी रैंसम द्वारा या ransomware attack या हैकर द्वारा परफॉर्म किया जाता है। सबसे पहले ransomware attack जो है एक मलेशियस सॉफ्टवेयर है। हाँ, जैसा कि आपका अदर स्पाईवेयर होता है, अदर virus होते हैं, उनके प्रोग्राम्स होते हैं, वैसे ही हमारा ransomware भी एक तरीके का सॉफ्टवेयर है, मलेशियस कोड है, जिसको बोल सकते हैं कि हमारे सिस्टम के अंदर जब भी ये attack करता है तो हमारे सिस्टम का जो कंप्लीट फाइल है, जितने भी तरीके की इंफॉर्मेशन आपने अपने कंप्यूटर सिस्टम पर रखा हुआ है, वो सब कुछ एक्सेस होने से ब्लॉक हो जाता है। मतलब आप उसको खुद नहीं एक्सेस कर सकते। हर एक पर्टिकुलर फाइल एक डिफरेंट एक्सटेंशन के साथ लॉक कर दिया जाता है इस attack में, और उसके बाद जब भी आप उस फाइल के अंदर जाते हो तो आपको एक फाइल मिलती है जो ओपन होती है और वो अटैकर द्वारा भेजी गई होती है। हर एक डायरेक्टरी के अंदर ये attack होता है। कुछ ही सेकंड लगता है आपका कंप्लीट सिस्टम पेनिट्रेट हो जाता है। इतना पावरफुल ये attack आपके कंप्यूटर सिस्टम पर होता है। बिल्कुल मैं आपको बताऊंगा कि कैसे बच सकते हैं, कैसे आप अपने कंप्यूटर सिस्टम को सेव कर सकते हैं, सारी Details बताएंगे। बट हाँ, दो चीज़ें आपको कंफर्म हो गई And until the victim pays a ransomware fee to the attackers. मतलब ransomware attack इसलिए परफॉर्म किया जाता है कि जिस अटैकर ने आपके कंप्यूटर सिस्टम पर ransomware attack किया है वो उस नोटपैड में कुछ Details छोड़ देगा। हर एक पर्टिकुलर फोल्डर जो होता है ना, उसके अंदर एक नोटपैड छोटा सा मिलेगा जिसको आप ओपन कर सकते हो। उसके अंदर एक लिंक दिया होगा, अटैकर का कुछ Details होगा जिसके अंदर वो बोलेगा कि आप इतना डॉलर पे करें तब आपका जाकर वो चीज़ ओपन होगा। उस वहाँ वो पर्टिकुलर अटैकर वहाँ से एक कीज़ देगा जिसके थ्रू आप अपने कंप्यूटर सिस्टम को अनलॉक कर सकते हो। तो ये इस तरीके का attack होता है। उस की को पाने के लिए आपको पैसे देना पड़ेगा, तब आप अपने कंप्यूटर सिस्टम की फाइल्स को एक्सेस कर सकते हैं। वैसे हालांकि ये इंडिविजुअल यूजर पर बहुत कम, जैसे कि अगर टारगेट करके attack किया जाए तो इंडिविजुअल यूजर जो हैं उनको बहुत कम टारगेट किया जाता है। बट हाँ, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस वगैरह में काफ़ी पॉपुलर ये attack रहा है। टू थाउजेंड सेवनटीन से अगर देखा जाए ransomware attack का तो काफ़ी पॉपुलर मतलब कि एक तरीके का होने वाला attack ये रहा है। अगर हम लोग बात करें ransomware के कुछ ऐसे कॉजेज़ के बारे में जो हम लोग गलतियां करते हैं और हमारे सिस्टम के अंदर एंटर कर जाता है, तो वो कौन से ऐसे फैक्टर्स होते हैं जिनके थ्रू हमारे सिस्टम के अंदर ransomware attack हो सकता है या कौन सी कमियां होती हैं, तो मैं यहाँ पे चार पांच पॉइंट को आप लोगों को बता देता हूँ जो कि कॉमन होता है, और बाकी तो आप लोगों को मैंने एथिकल हैकिंग में काफ़ी Details में बताया हुआ है। बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले फिशिंग ईमेल्स के थ्रू। बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं या बहुत सारे ऐसे यूजर्स होते हैं जिनको टारगेट किया जाता है, उनको एक मेल भेजा जाता है, उसमें लिंक होता है या कोई भी सॉफ्टवेयर होता है, इवन then pictures हो सकता है, वीडियोज़ हो सकता है। जब भी आप उसको क्लिक करोगे उसको वॉच करने के लिए, देखने के लिए या उस लिंक पर विजिट करने के लिए, किसी भी तरीके का ऑफर हो सकता है, लॉटरी हो सकता है, किसी भी तरीके का ऐसा, या कोई पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड वो हो सकता है। तो जब आप उस पर क्लिक करते हो या उसके जो भी मतलब एक्शंस होते हैं परफॉर्म करते हो, तो डेफिनेटली आपके सिस्टम पर तुरंत वो attack उसके सर्वर से परफॉर्म हो जाता है और फिर आपका सिस्टम पूरा का पूरा हार्मफुल या पूरा का पूरा लॉक हो जाता है। तो ये पूरा हमारा एक प्रोसेस होता है ईमेल के थ्रू। सेकेंड पॉइंट की बात करें हम लोग यहाँ पे, तो लैक ऑफ नॉलेज। अगर आपको नॉलेज की कमी है, जैसे कि आपको नहीं पता कि हमें अनवांटेड वेबसाइट्स है, ऐसे कुछ जगहों पे नहीं विजिट करना चाहिए, हमें ऐसे ईमेल्स को जो स्पैम ईमेल्स होते हैं उनको या स्पैम फोल्डर के अंदर आकर स्टोर होते हैं उनको नहीं ओपन करना चाहिए, ये सारी चीज़ें। ईमेल प्रोवाइडर्स जो भी कंपनियां हैं जैसे कि गूगल हो गया, जीमेल डॉट कॉम, ये सब काफ़ी स्मार्ट अपने एल्गोरिदम को बनाते हैं। जो भी इनको लगता है कि ये एक हार्मफुल प्रोग्राम है या मलेशियस कोड है, तो उसका जो ईमेल होता है ऊपर डिटेक्ट करके लिख देगा या तो फिर उसको स्पैम में डाल देगा, तो आप उसको ओपन कर लेते हो। तो इस तरीके के ईमेल्स को ज़रूर बहुत ही अच्छे तरीके से आप चेक करें और अपनी नॉलेज को बढ़ाएं। अपने कंप्यूटर सिस्टम का जो पासवर्ड है उसको यूं ही ना रखें कि one two three one two three four five ऐसे करके, या एक मतलब कि ओपन सोर्स वाईफाई से ना कनेक्ट करें, अपना एक डेडिकेटेड मतलब कि कनेक्शन लें या अपने सिक्योर कनेक्शन के साथ अपने कंप्यूटर सिस्टम को कनेक्ट करें।
किसी भी यूजर के माध्यम से किसी भी एप्लीकेशन को शेयर ना करें, किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस को डाउनलोड ना करें। थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर्स जो होता है ये फिफ्टी सिक्सटी परसेंट चांस होता है कि बहुत सारे ऐसे यूजर्स होते हैं जो क्रैक सॉफ्टवेयर के चक्कर में बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स विजिट कर जाते हैं जहां से उनके सिस्टम पर ransomware attack हो जाता है। ये एक मतलब कि जेन्युइन चीज़ मैं बता रहा हूँ, ये प्रैक्टिकली ये सारी चीज़ें हुई हैं और बहुत सारे ऐसे केसेस हमारे सामने हुए हैं जिस बिहाफ पर मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ। दूसरी चीज़, अनवांटेड वेब एक्सेस सबसे ज़्यादा इससे बचकर रहें। किसी भी तरीके का अनवांटेड वेब एक्सेस है, इनसिक्योर वेबसाइट्स हैं, इन पर कभी विजिट ना करें, क्योंकि ऐसे एप्लीकेशंस आपके कंप्यूटर सिस्टम के लिए या ऐसे वेबसाइट्स आपके कंप्यूटर सिस्टम की इंफॉर्मेशन के लिए काफ़ी हार्मफुल हो सकते हैं। हो सकता हो ransomware attack ना हो, किसी और तरीके का attack हो जाए। बहुत सारे तरीके के attack होते हैं। तो ransomware का सिंपल फंडा है कि वो आपके सिस्टम को टारगेट करता है अटैकर हैकर, और आपके सिस्टम के सारे डेटा को एक्सेस होने से ब्लॉक कर देता है। और जब भी आप एक्सेस करने जाते हो तो वहाँ पे पैसे की डिमांड होती है। अब चलिए थोड़ा सा पैसे का जो प्रोसेस होता है ना उसको समझते हैं कि कैसे ये हमें पता चल जाएगा ना कि जब भी हम किसी को पैसे दे रहे हैं तो पता चल जाना चाहिए कि किसको पैसा दिया जा रहा है, सारी चीज़ें। तो पूरी Details में इस पैसे के बारे में समझते हैं कि कैसे पैसा एक्सचेंज कराता है हैकर अटैकर। तो पेड जो करेंसी होती है ना वो क्रिप्टो करेंसी के फॉर्मेट में आपको पे करने के लिए बोलता है। क्रिप्टो करेंसी एक अनट्रैकेबल करेंसी होती है। इंटरनेट की दुनिया में जो करेंसी मतलब क्रिप्टो करेंसी है ना या डिजिटल करेंसी, इसको ट्रैक नहीं किया जा सकता। बिटकॉइन के माध्यम से और इन सब चीज़ों के माध्यम से ये आ, मतलब पेमेंट करने के लिए बोलता है। उसमें प्रॉपर लिंक रहेगा जो उसका नोटपैड होता है, उस लिंक पे जब आप परफॉर्म करते हो या जाते हो तो वहाँ पे प्रॉपर आपकी Details ली जाती है। एंड then वहाँ से ज़रूरी नहीं है कि आप पैसे दे दो तो वो आपके सारे डेटा को ओपन करा देगा। हो सकता हो कि उसके आगे और पैसे की डिमांड करे। तो ऐसे चक्करों में अगर लगता है कि आप डेटा दोबारा से बना सकते हैं या आपका उतना इंपॉर्टेंट डेटा नहीं है, डेटा अगर किसी भी तरीके का, तो हमें लगता है कि हम लोग थोड़ा टाइम देकर उसको दोबारा से क्रिएट कर सकते हैं। और ऐसे चक्कर में ना पड़े, उनको कोई भी पेमेंट ना करें। नहीं तो आपके credit card, debit card, payment माध्यम जो भी आप यूज़ करें उसके थ्रू भी वो आपकी इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं और फिर उसके आगे और भी कुछ तरीके का मलेशियस एक्टिविटी कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, ऐसा नहीं कि पेमेंट कर दिया सब चीज़ें। और हैकर इतना स्मार्ट होता है, वो एक कोड देता है उसके अंदर, बोलता है कि इस पर्टिकुलर कोड के थ्रू आप एक फाइल को डिक्रिप्ट करके देख लो, आपका एक फाइल डिक्रिप्ट हो जाएगा। ऐसे ही मैं आगे का प्रोसीजर बता दूंगा कैसे डिक्रिप्ट होगा और आप अपना सारा डेटा एक्सेस कर सकते हो। तो चलो एक कोड से तो आप अपनी एक कोई भी फाइल ओपन कर लोगे, बाकी की जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है वो नहीं कर सकते जब तक कि आप पेमेंट ना करो, और उसके बाद भी गारंटी नहीं होती है। तो ransomware से हमारे कंप्यूटर सिस्टम जैसे कि विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम का अगर आप विंडोज़ टेन और विंडोज़ इलेवन या जो भी मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम है विंडोज़ का भी, उसके अंदर एक बिट डिफेंडर एंटीवायरस प्रोग्राम दिया जा रहा है, काफ़ी पॉपुलर है। मैं एक स्क्रीनशॉट यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ जहाँ से आप अपने बिट डिफेंडर को ओपन करेंगे तो जैसे स्क्रॉल करके आप नीचे आ जाएंगे तो वहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको, ransomware प्रोटेक्शन का, और जस्ट उसके नीचे लिखा होगा मैनेज ransomware प्रोटेक्शन, उसमें जाकर फोल्डर एक्सेस इनेबल कर देंगे और आपके कंप्यूटर सिस्टम का जो भी attack है या थर्ड पार्टी कोई भी एप्लीकेशन या malware कोड या ransomware virus आपके सिस्टम के किसी भी इंफॉर्मेशन को एक्सेस करना चाहेगा या उसको आ, मतलब कि किसी भी तरीके से इन इनकोड या इनक्रिप्ट करना चाहेगा तो वो ब्लॉक कर देगा। हमारा जो ये स्मार्ट प्रोग्राम है विंडोज़ द्वारा प्रोवाइड किया जा रहा है माइक्रोसॉफ्ट द्वारा, ये उसको ब्लॉक कर देगा एंड then आप उसको फिर इस्तेमाल मतलब कि वो हैकर अटैकर उस पर्टिकुलर एक्सेस को नहीं कर सकता। उसको थोड़ा सा और ज़्यादा स्मार्ट टेक्निक यूज़ करना पड़ेगा और ज़्यादा स्टेप फॉलो करना पड़ेगा, तब वो एंट्री ले सकता है। एक गेट कीपर की तरह वो काम करता है ये प्रोटेक्शन, और आपके कंप्यूटर सिस्टम को सिक्योर रखता है। तो इसको ज़रूर इनेबल रखें और फिर उसके आगे आप अपने कंप्यूटर सिस्टम, आप अपने सर्वर्स, अपने ऑर्गेनाइजेशंस, इन सब चीज़ों को सिक्योर रखें। कोशिश करें कभी भी अननोन रिसोर्सेज को इंटरनेट पर एक्सेस ना करें, जहां पे आपको नॉलेज नहीं है पहले नॉलेज लें किसी भी चीज़ के बारे में, अपने सीनियर अथॉरिटी या किसी भी ऐसी चीज़ से संपर्क करें, then आप उसके आगे परफॉर्म करें। सबसे पहली बात, अगर आप direct one to one communication करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर लें, स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा, एंड वहाँ पे आप अपनी मैसेज क्वेरीज करके डायरेक्ट कम्युनिकेशन कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करेंगे तो मोटिवेशन मिलता है एंड यूट्यूब को भी अच्छा लगता है कि यहाँ एक अच्छी वीडियो है। एंड सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन दबा लेंगे, नेक्स्ट वीडियो जल्दी ही आपको मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.